Day three of affirmation series. Hey the lovies, how are you all guys? आज मैं आप लोगों को बताने वाली हूँ कि Affirmations को चैंट करने का टाइम सबसे बेस्ट कौन सा होता है, क्योंकि हम तो दिन भर जब भी चाहें, जब मन करता है, हम लॉ ऑफ अट्रैक्शन की बहुत सारी टेक्निक्स करते हैं। लेकिन आज मैं आप लोगों के साथ दो एक ऐसे टाइम बताने वाली हूँ और उसके साथ ही साथ एक ऐसी टिप देने वाली हूँ जिसके थ्रू आपके लिए Affirmation सबसे जल्दी काम करती हैं। सो, पहला टाइम होता है जब आप सुबह उठते हो। नो मैटर आप सात बजे उठते हो, आप दस बजे उठते हो, आप छः बजे उठते हो, जब भी आप उठते हो वो टाइम आपके लिए सबसे बेस्ट होता है। मतलब एग्जाम्पल के फॉर्म में अगर आप छः बजे उठते हो तो छः से साढ़े छः के बीच में आप कभी भी Affirmations की चैंटिंग कर सकते हो। आप एक अफर्मेशन नहीं है, मल्टीपल Affirmations पर वर्क कर सकते हो। और साथ ही साथ जब आप Affirmations को चैंट करते हो वो एक ऐसा टाइम होता है कि सबकॉन्शियस माइंड आपकी बातों को सुनता है और उस चीज़ को रियलिटी में बनाने लग जाता है। और ये मेरा पर्सनल एक्सपीरियंस है, आप रात में भी कर सकते हो, ऐसा नहीं कि रात में नहीं कर सकते, रात में सोने से पहले भी you can do it. But जो सुबह सुबह की एक एनर्जी होती है, सुबह सुबह की एक वाइब्रेशन होती है, you know हमारा माइंड पूरा क्लियर थॉट्स से होता है, ना कोई टेंशन ना कोई ओवर थिंकिंग। हम सब लोग एक थॉट्स के अंदर रहते हैं, you know अपनी लाइफ में नई चीज़ों के बारे में सोचते हैं। तो मेरे from my point of view सबसे सुबह जब आप उठते हो वो टाइम सबसे बेस्ट माना जाता है। दूसरा टाइम बता देती हूँ, जब आप सोने जाते हो। एग्जाम्पल आप दस बजे सो रहे हो तो साढ़े नौ से दस बजे के बीच में कर सकते हो, आप बारह बजे सो रहे हो तो साढ़े ग्यारह से बारह बजे के बीच में कर सकते हो। ये टाइम सबसे बेस्ट होता है Affirmations की चैंटिंग का, जो मैंने हमेशा करा है। क्योंकि यूजुअली ना हम एक ऐसी जर्नी में रहते हैं, कभी हम बहुत हैप्पी फील करते हैं, कभी हम बहुत नेगेटिव फील करते हैं, कभी कभार सुबह कुछ ऐसी सडन चीज़ें हो जाती हैं कि हम एनर्जी पर फोकस नहीं कर पाते, कभी कभार रात को मूड ऑफ हो जाता है या कहीं बिजी हो जाते हैं, Affirmations चैंट नहीं कर पाते। तो आज उसके लिए एक सिंपल सा हैक बता रही हूँ जो मेरी सारी लवीज आर्मी को ट्राई करना है और आप इससे कभी भी कर सकते हो। आप अपने ऑफिस में बैठे हो, आप खाना बना रहे हो, आप you know अपना फ़ोन चला रहे हो या आप नॉर्मली लेटे हुए हो, टेकिंग अ नैप, आप कभी भी Affirmations की चैंटिंग कर सकते हो। लेकिन इसका एक रूल है, आपकी विश एकदम क्लियर होनी चाहिए, आपकी एनर्जीज एकदम पॉजिटिव होनी चाहिए, अंदर से ना अच्छा महसूस होना चाहिए, नहीं कि नेगेटिव फील कर रहे हैं और चैंट करे जा रहे हैं। बस सिर्फ और सिर्फ यही अफर्मेशन दिया करो, मैं बहुत खुश हूँ, मैं बहुत पॉजिटिव हूँ, यूनिवर्स मेरे लिए काम कर रहा है, यूनिवर्स मेरे फेवर में वर्क कर रहा है। सो, कहीं ना कहीं ये चीज़ भी बहुत ज़्यादा मैटर करती है आपकी लाइफ में। आप कितनी भी सारी लॉ ऑफ अट्रैक्शन की टेक्निक कर लो, but if your energies are not align, आपके लिए कुछ भी वर्क नहीं करेगा। इसलिए अपनी एनर्जीज पर वर्क करना फोकस कर दी, you know focus करके इस पर काम करना स्टार्ट कर दीजिए। लॉ ऑफ अट्रैक्शन के आपके लिए हर चीज़ वर्क करेगी अगर आपकी एनर्जीज एकदम अलाइन है। Affirmations आप एक नहीं हज़ारों बोलो, मल्टीपल बोलो, कोई इशू नहीं है, लेकिन मैटर क्या करता है, प्रेजेंट टेंस में होनी चाहिए, पॉजिटिव होनी चाहिए। और ये जो मैंने टाइमिंग्स बताई हैं आप इस पर ज़रूर ट्राई करें और फिर मुझे रिजल्ट्स ज़रूर बताएं। राधे राधे।